नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 2 जनवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल रोड एक्सीडेंट, प्रदेश में बड़ा सड़क हादसा, बिलासपुर में दो टूरिस्ट बसें पलटी, एक की मौत, चौदह से ज़्यादा घायल। तो बिलासपुर रोड एक्सीडेंट स्वार घाट के जो है गरा मोड़ा पर रविवार सुबह पर्यटकों की दो बसें पलट गई। सड़क हादसे में एक पर्यटक की मौत हो गई, जबकि चौदह लोग घायल बताए जा रहे हैं। स्वारघाट पुलिस मौके पर पहुंची है और घायलों को नालागढ़ अस्पताल इलाज के लिए पहुंचाया गया। तस्वीरें आप देख सकते हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने मनाली से कि देवी हडिम्बा की पूजा के साथ सीएम जयराम ठाकुर ने विंटर कार्निवल का किया शुभ आरंभ। तो दो से छः जनवरी तक चलने वाले शरदोत्सव के पहले दिन सांस्कृतिक संध्या भी होगी। इसमें स्थानीय कलाकारों के साथ अन्य जिलों के सांस्कृतिक दल प्रस्तुति देंगे। महिलाओं का फैशन शो, लोक नृत्य, वॉइस ऑफ कार्निवल, शरद सुंदरी प्रतियोगिता, रस्साकशी, होरन और महिलाओं की नाट्य कार्निवल का जो है आकर्षण हो गया रहेगा। अगली न्यूज़ आपके सामने स्टेट नारकोटिक्स सेल चंबा में आठ किलो चरस के साथ एक गिरफ्तार। तो चंबा जिले में जो है कोटी वर्षा शालिका के पास आठ किलो बासठ ग्राम चरस के साथ एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। स्टेट नारकोटिक्स सेल कांगड़ा की टीम को जो है आरोपी को पकड़ने में सफल सफलता जो है मिली है। अगली न्यूज़ आपके सामने हिमाचल से कि आतंक पर आस्था भारी, साल के पहले दिन रिकॉर्ड पौने दो लाख श्रद्धालु पहुंचे। अगली न्यूज़ आपके सामने दौलतपुर चौक में संसद खेल महाकुंभ का शुभारंभ, एक लाख खिलाड़ी ले रहे हैं हिस्सा। तो नगर पंचायत दौलतपुर चौक के कॉलेज ग्राउंड में रविवार को संसद खेल महाकुंभ का जो है शुभ आरंभ हुआ, जिससे मुख्य अतिथि जिसमें जो है मुख्य अतिथि के रूप में बीसीसीआई के कोषाध्यक्ष अरुण धूमल ने शिरकत की, जबकि विशिष्ट विशिष्ट अतिथि के रूप में स्थानीय विधायक राजेश ठाकुर उपस्थित रहे। इस मौके खेल महाकुंभ के संयोजक सुमित शर्मा ने बताया कि इस खेल महाकुंभ में एक लाख खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं, जबकि गगरेट विधानसभा क्षेत्र से 105 टीमें कबड्डी, वॉलीबॉल, फुटबॉल, रेस रेसलिंग इत्यादि में जौहर दिखाएंगी।
अगली न्यूज़ आपके सामने, आनी की मोहान पंचायत में धू धू कर चल जले रिहायशी मकान, लाखों का नुकसान। तस्वीरें आप देख, देख सकते हैं। तो हिमाचल प्रदेश के आनी की मोहान पंचायत के बशाउल गाँव में एक रिहायशी मकान धू धू कर जल गया। आग लगने की सूचना मिलते ही पंचायत प्रधान हरीश शर्मा मौके पर पहुँचे व प्रशासन और जनता से सहयोग की गुहार लगाई। यह मकान खेमचंद पुत्र लाल लालदास का है। अगली न्यूज़ आपके सामने, जिला ऊना में जो है ड्रैगन फ्रूट की सफल खेती, पहले ट्रायल में डेढ़ क्विंटल से ज़्यादा पैदावार। तो जिला ऊना के अंब क्षेत्र के मुश्ताक गुज्जर ने अपने खेतों में ड्रैगन फ्रूट फ्रूट की सफल खेती जो है कर सबको हैरत में डाल दिया है। मुख्यतः विदेशों में पैदा होने वाले ड्रैगन फल को ऊना जिला में इसकी खेती करने का मुश्ताक का प्रयास सफल रहा है। अगली न्यूज़ आपके सामने, एन एच इक्कीस पर सलापड़ में यात्रियों से भरी वॉल्वो दुर्घटनाग्रस्त, चालीस सवार सुरक्षित। तो प्रदेश की सर्पीली सड़कों पर वाहन चालकों की लापरवाही के कारण लगातार सड़क हादसे जो है बढ़ते जा रहे हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, नैना देवी में नववर्ष मेले के दौरान जो है होमगार्ड के जवानों ने बचाई पंजाब के श्रद्धालुओं की जान। तस्वीरें आप देख सकते हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, खड़े ट्रक से टकराई पर्यटकों की कार, एक की मौत, तीन घायल। तस्वीर आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर के से न्यूज़ है कि ज़िले के स्वारघाट में जहाँ पर्यटकों की दो बसें पलट गई, वहीं चंडीगढ़ मनाली नेशनल हाईवे पर पर्यटकों की एक कार खड़े ट्रक से जा टकराई। इस हादसे में एक पर्यटक की मौत हो गई है, जबकि तीन अन्य घायल है। तीनों घायलों को जो है पीजीआई रेफर जो है कर दिया गया है। जानकारी के मुताबिक बिलासपुर मनाली से नए साल का जश्न मनाकर दिल्ली लौट रहे पर्यटकों की कार अनियंत्रित होकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। हादसा जो है चंडीगढ़ मनाली नेशनल हाईवे 205 स्थित गभरोला पुल के जो है समीप हुआ है। अगली न्यूज़ आपके सामने, शिमला में व्यक्ति ने हवाई फायरिंग की हवाई फायरिंग पुलिस ने गिरफ्तार कर पहुँचाया हवालात। तो शिमला जिला के तहत पुलिस ने एक व्यक्ति को आर्म एक्ट के तहत गिरफ्तार किया है। व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। जानकारी के अनुसार चायल निवासी मूल रूप से दिल्ली का रहने वाला उक्त पैंतीस वर्षीय व्यक्ति ने चायल से कुफरी की ओर अपनी कार में जाते समय शिलोन बाग के पास लाइसेंसी पिस्टल से हवा में दो फायर किए। मामले की सूचना मिलते ही पुलिस हरकत में आई और उक्त व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया। अगली न्यूज़ आपके सामने, घर के आँगन में खून से लथपथ बेहोश मिली महिला गंभीर हालत में टांडा रेफर। तो डाडा सीबा से न्यूज़ है कि पुलिस थाना देहरा की संसारपुर टेरिस चौकी के तहत आती ग्राम पंचायत कस्बा जागीर में रविवार सुबह एक महिला घर के आँगन में खून से लथपथ बेहोश मिली पड़ी। इसके सिर और शरीर पर चोटें, चोटों के निशान थे। पड़ोसियों ने आनन फानन में उसे अस्पताल पहुँचाया। अगली न्यूज़ आपके सामने, टर्म टू की परीक्षा हेतु भी पाठ्यक्रम में निर्धारित कटौती रहेगी। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शैक्षणिक सत्र 2021 से 22 की कक्षा जमा एक व जमा दो की टर्म टू की परीक्षा हेतु भी पाठ्यक्रम में निर्धारित कटौती जो है रहेगी।
अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल प्रदेश व्यापार मंडल की कोर कमेटी की बैठक में उठी मार्केट फीस खत्म करने की मांग। तो ऊना से न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपके सामने, पीडब्ल्यू डी व आईपीएच मजदूर यूनियन की मांग पुरानी पेंशन हो बहाल। तो नाहन से न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश पीडब्ल्यूडी व आईपीएच एम्प्लॉयज़ मजदूर यूनियन की एक जिला स्तरीय बैठक राज्य अध्यक्ष देवकीनंद चौहान की अध्यक्षता में आयोजित हुई। बैठक में पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर विस्तार से चर्चा की गई। अगली न्यूज़ आपके सामने, मनाली से चंडीगढ़ जा रही वोल्वो बस हुई हादसे का शिकार, चालक स्थित तीन घायल। तस्वीर आप देख सकते हैं। तो सुंदरनगर से ये न्यूज़ है। तो दोस्तों ये थी आज दो जनवरी 2022 की जो है हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।